नमस्कार, मैं शिवम, आप देख रहे हैं online news india. भाजपा ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि जो किसानों की बात करेगा, जो जुल्म की बात करेगा, जो भाजपा की इंतहा की बात करेगा, उसे भारतीय जनता पार्टी बाहर का रास्ता दिखा देगी, उसको हाशिए पर डाल देगी। भाजपा की ये पुरानी नीति रही है और यही नीति एक बार फिर से भाजपा ने दोहराई है। लखीमपुर मामले में आठ लोगों की जान गई, चार किसानों को गाड़ी से कुचलकर मार दिया गया और इस मुद्दे को लेकर भारतीय जनता पार्टी के एकमात्र नेता वरुण गांधी वरुण गांधी खुलकर बोल रहे थे, खुलकर किसानों के समर्थन में उतर रहे थे, लेकिन उनके साथ भाजपा ने क्या किया? भाजपा ने उन्हें दरकिनार कर दिया। राष्ट्रीय कार्यकारिणी सूची से वरुण गांधी और उनकी माता श्री मेनका गांधी का नाम हटा दिया गया। जी हां, सही सुन रहे हैं आप, मेनका गांधी का और वरुण गांधी का भाजपा के कार्यकारिणी सदस्य से अस्थायी रूप से उनको हटा दिया गया है। ये खबर देखिए आप लोग, अमर उजाला की खबर है, भाजपा की नई कार्यकारिणी घोषित, मेनका और वरुण गांधी सूची से बाहर। सूची से बाहर कर दिया गया है मेनका को और वरुण गांधी को। और जगह किन लोगों को दी गई है ये आपको हम समझाएंगे, क्योंकि ये समझना सबसे ज्यादा दिलचस्प है। करीब 80 नेताओं को कार्यकारिणी में लिया गया है और फिलहाल वरुण गांधी को और मेनका गांधी को कार्यकारिणी सदस्यता से हटा दिया गया है। वजह क्या है? वजह बिल्कुल साफ है। जिस तरह से लगातार वरुण गांधी भाजपा की नीतियों की विरोध कर रहे हैं, किसानों के समर्थन में आवाज बुलंद कर रहे हैं और लखीमपुर खीरी मामले में जिस तरह से सरकार के खिलाफ जाकर, अपनी पार्टी के खिलाफ जाकर किसानों के हित में बात किए हैं, इससे बौखला गई भारतीय जनता पार्टी और वरुण गांधी को और उनकी माता को दोनों को बाहर का रास्ता दिखा दी। भाजपा की नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी घोषित की गई और इसमें मिथुन चक्रवर्ती को जगह दी गई है, ज्योतिरादित्य सिंधिया को जगह दी गई है, इसके साथ मध्य प्रदेश के गृह मंत्री को जगह दी गई है। आप बताइए कि कैसे लोगों को जगह दी जा रही है भाजपा की कार्यकारिणी में। ये वो लोग हैं जो आने वाले समय में भाजपा की रूपरेखा तय करेंगे कि भाजपा कैसे काम करेगी, भाजपा की कार्यप्रणाली क्या होगी, ये लोग ये तय करेंगे। इसमें से मेनका गांधी और वरुण गांधी को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। आगे की खबर देखिए क्या है। 2020 में होने वाले पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी ने अपनी नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी घोषित कर दी, जिनमें 80 सदस्यों को जगह मिली है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी प्रधानमंत्री मोदी, वरिष्ठ नेता लालकृष्ण आडवाणी, एम एल जोशी, केंद्रीय मंत्री अमित शाह, राजनाथ सिंह समेत कई दिग्गज नेताओं के नाम हैं। 2022 में होने वाले पाँच राज्यों की विधानसभा चुनाव से ठीक पहले भारतीय जनता पार्टी ने अपनी नई राष्ट्रीय कार्यकारिणी घोषित की है, जिसमें 80 सदस्यों को जगह मिली है। राष्ट्रीय कार्यकारिणी प्रधानमंत्री मोदी, वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी, एम एल जोशी, केंद्रीय मंत्री अमित शाह, राजनाथ सिंह राजनाथ सिंह समेत कई दिग्गज नेता शामिल हैं। हालाँकि मेनका गांधी और वरुण गांधी को नई कार्यकारिणी से बाहर कर दिया गया है। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक लखीमपुर खीरी में हुई हिंसा के बाद वरुण गांधी लगातार योगी सरकार और मोदी सरकार पर हमलावर हैं। इसे देखते हुए मां मेनका गांधी और बेटा वरुण गांधी को कार्यकारिणी के में जगह नहीं दी गई है। मेनका गांधी जब से भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की हैं, तब से वह लगातार भाजपा की कार्यकारिणी सदस्य रही हैं, लेकिन इस बार उनको बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। वजह क्या थी? वजह मात्र इतनी थी कि वो योगी सरकार और मोदी सरकार की मुखालफत कर रहे थे, जो भाजपा को बर्दाश्त नहीं है। वरुण गांधी सच का साथ दे रहे थे, न्याय का साथ दे रहे थे, इंसाफ की मांग कर रहे थे, किसानों के हक की बात कर रहे थे, इसलिए उनको भाजपा के द्वारा बाहर का रास्ता दिखा दिया गया। आगे खबर देखिए, योगी सरकार पर हमलावर हैं वरुण गांधी। पीलीभीत से भाजपा सांसद वरुण गांधी लखीमपुर खीरी कांड पर हर दिन ट्वीट कर योगी सरकार पर दबाव बना रहे थे। आज भी लखीमपुर कांड पर ट्वीट किया और अपनी ही सरकार को आड़े हाथ लिया। वरुण गांधी ने लिखा कि यह वीडियो बिल्कुल शीशे की तरह साफ है, प्रदर्शनकारियों का मर्डर करके उनको चुप नहीं करा सकते। निर्दोष किसानों का खून बहाने की घटना के लिए जवाबदेही तय होनी चाहिए। हर किसान के दिमाग में उग्रता और निर्यता की भावना भरे, इससे पहले इन्हें न्याय दिला देना चाहिए। वरुण गांधी इस बात को कह रहे हैं। कितनी गहरी बात कही है वरुण गांधी ने कि किसान उग्र हो जाएं, किसान विद्रोह पे आ जाएं, इससे पहले उनको न्याय मिल जाना चाहिए। इस बात को कह रहे हैं वरुण गांधी। लेकिन ये सरकार है कि खामोश है, कुछ भी मानने के लिए तैयार नहीं, अपने नेताओं की बात नहीं मान रही है। ट्वीट देखिए वरुण गांधी का। लखीमपुर खीरी में किसानों के से गाड़ी जानबूझकर कुचले जाने का यह वीडियो किसी भी आत्मा को झकझोर देगा। पुलिस इस वीडियो का संज्ञान लेकर इस गाड़ियों के मालिक, इनमें बैठे लोगों और इस प्रकार के संलिप्त अन्य व्यक्तियों को चिन्हित कर तत्काल गिरफ्तार करे। गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं वरुण गांधी। और जो ये गाड़ी है, गाड़ी अजय मिश्रा के नाम पर रजिस्टर्ड है। उनके बेटे गाड़ी चला रहे थे। अभी तक की जो बातें निकल के सामने आ रही हैं उससे कहा जा सकता है कि उनके बेटे इस गाड़ी को चला रहे थे और अजय मिश्रा के नाम पर ये गाड़ी, जो थार गाड़ी थी जो किसानों को कुचली है, वो अजय मिश्रा चला रहे थे। तो साफ तौर से वरुण गांधी अजय मिश्रा और उनके बेटे आशीष मिश्रा की गिरफ्तारी की मांग कर रहे थे।
लेकिन सरकार ने इनको दरकिनार कर दिया। आगे आपको दिखाते हैं, एक और ट्वीट आया था वरुण गांधी का, लखीमपुर की हृदय विनायक घटना में शहीद हुए किसानों को श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। इस प्रकरण में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी से सख्त कार्रवाई करने का निवेदन करता हूं। निवेदन करते हुए वरुण गांधी ने योगी आदित्यनाथ को लेटर भी लिखा था और लेटर में इस बात का जिक्र किया था कि सख्त से सख्त कार्रवाई करिए दोषियों के खिलाफ। योगी आदित्यनाथ से ये मांग की थी वरुण गांधी ने, लेकिन योगी सरकार खामोश बनकर तमाशा देख रही है। इससे ज़्यादा कुछ वो ना करने की स्थिति में दिखाई पड़ रही है, ना केंद्र से इससे ज़्यादा कुछ करने की अभी उसे अनुमति मिली है। तो वरुण गांधी लगातार हर मुद्दे पर सरकार की मुखालफत कर रहे थे और न्याय का साथ दे रहे थे, सत्य का साथ दे रहे थे और उसका उन्हें इनाम मिला। इनाम क्या मिला कि भाजपा की कार्यकारिणी सदस्यता से उन्हें हटा दिया गया। ये लेटर देख पा रहे हैं, ये लेटर दिया गया है योगी आदित्यनाथ को। योगी आदित्यनाथ को लेटर दिया गया है लखीमपुर खीरी में हुए नरसंहार को लेकर किसानों को न्याय दिलाने के लिए ये लेटर लिखा गया था। इसके पहले भी वरुण गांधी ने कई बार योगी सरकार से किसानों के हित के लिए बात रखी है। ये ट्वीट देखिए, ये ट्वीट देखिए आप, गन्ना किसानों की के लिए मांग कर रहे हैं वरुण गांधी। वरुण गांधी मांग कर रहे हैं कि जो गन्ने का दाम है उसको बढ़ा के चार सौ रुपये किया जाए। तीन सौ पचास रुपये गन्ने का दाम है उत्तर प्रदेश में, उसको बढ़ा के चार सौ रुपये किया जाए, इसके मांग कर रहे थे वरुण गांधी। इसके साथ जो सबसे अहम बात है, पाँच सितंबर को मुजफ्फरनगर में रैली हुई थी, किसानों की महापंचायत हुई थी और उस महापंचायत को लेकर भी साफ तौर से वरुण गांधी ने सरकार को घेरने का काम किया था और कहा था कि ये हुजूम जो है ये किसानों का हुजूम है और किसानों की बात सम्मानपूर्वक सम्मानपूर्वक सरकार को माननी चाहिए। लेकिन सरकार ना तो वरुण गांधी की सुन रही है ना किसानों की सुन रही है। वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता हैं, बड़े और गद्दावर नेता आप कह सकते हैं वरुण गांधी को। वरुण गांधी पहले सुल्तानपुर से सांसद थे, अब पीलीभीत से सांसद हैं। लगातार वो चुनाव जीत रहे हैं, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी उनको हाशिए पर डालने का काम कर रही है। और वजह मात्र एक कि वरुण गांधी सच का साथ दे रहे हैं और सच का साथ जो भी देता है भारतीय जनता पार्टी उसको दरकिनार करने का काम करती है। मिथुन चक्रवर्ती को कार्यकारिणी सदस्यता में जगह दी गई है और मिथुन चक्रवर्ती वही हैं जो ना तो कभी चुनाव लड़े हैं, ना कभी चुनाव जीते हैं, ना वो कभी सांसद थे, ना राज्यसभा, ना लोकसभा, ना कभी एमएलए हुए। बल्कि मिथुन चक्रवर्ती का वो चर्चित बयान आपको याद होगा, अमी एक थी कोबरा छे। मिथुन चक्रवर्ती कौन है? वो एक कोबरा है। अब वो किस किस को डसेंगे इसका फैसला आने वाला समय करेगा। फिलहाल इस वीडियो को लेकर आपकी राय क्या है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं इस तरह किसी और खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।
चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएँ।